Qs No.13 Qs No.13 में हमें 4 option दिये हुए और इन में से हमें odd word find out करना है सबसे पहले option एक को देगा 47 8 9 0 अगला है 15672 अगला है 4 3 2 1 6 और यह दिया हुआ है 4 3 2 6 5 हमें इन में 4 में से odd word find out करना है अगर हम पहले option को check करें पहले option में हमें एक pattern दीख रहा है इसके जो middle के 3 number है वो consecutive number है 789 अगर हम option B देखें option B में भी अगर हम बीच के 3 number देखें तो ये भी 3 consecutive है 567 अगर हम option C देखें तो इसमें भी 321 ये भी consecutive है लेकिन अगर हम option D देखेंगे तो इसके जो middle के 3 inverse है 326 ये consecutive नहीं है यानि कि पहले option A में एक pattern लग रहा है वही pattern same option B में लग रहा है वही pattern option C में लग रहा है लेकिन option D में वो pattern नहीं लग रहा है तो हमारा odd one out कौन से हो जगा option D is odd तो हमारा आंसे हो जगा option D is correct